बालों की हर तरह की परिशानी को छूमंतर कर देगा करीपत्ता इस तरह करें इस्तिमाल बालों का जढ़ना आज का लाम समस्या हो गई है लेकिन असली समस्या तब होती है जब सिर्फर नए बाल न उगेंगे अगर आप भी बालों के जणने से परेशान हो चुके हैं तो ये खाने में इस्तिमाल होने वाला करीपत्ता आपकी मदद कर सकता है करीपत्ते में फॉलिक एसिड, फास्फोरस और विटामिनी जैसे तत्व मौजूद होते हैं जो बालों की ग्रोध को बढ़ाने में मदद करते हैं अगर आपके बाल प्रदूशन की वज़े से बहुत पतले हो गए हैं या समय से पहले सफेद हो गए हैं तो करीपत्ता आपकी इन परिशानियों को दूर करने में भी मदद करेगा करीपत्ते का पेस्ट बना कर करें इस्तिमाल करीपत्ते को मीठी नीम भी कहते हैं बालों पर लगाने के लिए आप इसकी पतियों को सुखा कर उसे पीछ लें अब इस पाउडर का पेस्ट बनाएं और बालों की जड़ों में लगाएं जब ये सूख जाएं तो अच्छे से बालों को धो दें जैतून के तेल के साथ करें प्रयोग करीपत्ते के पाउडर को जैतून के तेल के साथ मिलाकर इस्तिमाल करें बालों की जड़ों में अच्छे से लगाने के बाद इसे धुलें जैतून के साथ मिलाकर लगाने से करीपते के साथ ही इस तेल के पोशक तत्व भी आपको मिल जाएंगे नारियल के तेल के साथ नारियल के तेल में करीपते को डाल कर 7-10 मिनट तक उबालें ऐसा करने से पते के सारे तत्व तेल में आ जाएगे ठंडा करके इस तेल को बालों की जड़ों में लगाएं और धीरे-धीरे मसाज करें एक घंटे के बाद जब बाल तेल को अच्छे से सोख लें तो फिर शैंपू करके बालों को धो लें